भारती ये समाज द्वारा आयरुएद पद्धती की लगातार की जा रही है अवहिलना और पिछली सरकारों द्वारा इसके प्रती अपनाए गए सोतेले रविये की कारण इलोपैथी के मुकाबले ये पद्धती लगातार पिछड़ती जा रही है आयरुएद को किस तरह से समाज के बीच फिर से उसी तरह का सम्मान दिलाए जाए जो प्राचीन काल में उसे मिलता रहा इसी विशे को लेकर वर्तमान संदर्ब में आयरुएद के विशे से एक परिशार्चा का आयोजन किया गया जिसमें आयरुएद, योग और आध्यात्म जगत की बड़ी हस्तियों ने हिस्सा लिया कि आयरुएद जो भारत में इतने बर्सों के बाद भी अपनी पहचान खोता जा रहा है, पनप नहीं रहा है, इसके पीछे जो पॉइंट्स हैं उसपे हम सब लोग ने मिलकर के चर्चा की और एक ऐसा निसकर्स निकाला कि हम कई सेकड़ों बर्सों की गुलामी के कारण जो प एक निरोगी जीवन पद्दती है, जिसमें व्यक्ति अगर आचार विचार सैयम से रहे, तो व्यक्ति बीमारी नहीं होता है और एक लंबी आयूस को मिलती है, कि मैं सिर्फ सरुकार से निवेदन करूंगा कि आयरुएद पर जो राष्टी चिकिशाब देती है, जो भारती ऐचो के एंडर जैसे ये लोपेष्ट काम कर रहा है, मैं चाहता हूं कि आयरुएद का डबली ऐचो बने और बनने की का सिस्टम चालू हो गया है, तो एक डबली ऐचो बनना चाहिए, और आयरुएद का होगा, जो आयरुएद के विकास के लिए, आयरुएद के बजट के सारी जितनी कम्याँ हैं उन कम्यों को दूर करने के लिए पने। बेवस्थाएं हैं जो आज मर्शीनों को दौरा सिरीर को चिक किया जाता है, पूरा है। इस से विप्रीत असर पड़ता है सरीर के उपर। हमरे नाडी बिज्ञान के द्वारा शरीर के सुप्छम से सुप्छ बिमारियों को पाया जा सकता है उसका निदान होता था इस परिशाचा में योग के छेतर की अंतराश्टी हस्ती डॉक्टर हंसराज, मशूर समासेवी शांतिलाल एंपटेल, डॉक्टर एंबी कोठिया समेथ आयरुवेज से जुड़ी कई बड़ी हस्तियां मौजूद थी इस परिशाचा का यूजन आयरुवेदिक पोस्ट ग्रेजियोट्स असोसीशन मौबई की ओर से अंधेरी पश्चिम में किया गया था राज बिंद्रा के साथ आबिद नकुई प्रेस नाइन निउस मौबई